अभी मेरे पास है alioth डिवाइस यानी Mi 11x, Poco F3 और आपके पास K40 device है तो जो कुछ भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा ना वो आपके काफ़ी काम आने वाला है। और आज आपके लिए लेकर आया हूँ दो ऐसे बेस्ट Custom Recovery जो कि आप अपने डेली लाइफ में कस्टम रोम ROOT करना, मॉड्यूल फ्लैश करने में यूज में ला सकते हो। पहला होने वाला है हमारा TWRP और दूसरा होने वाला है OrangeFox, और दोनों हमारे Android 12 को यहाँ पे फुल्ली सपोर्ट करते हैं। यानी भाई आपका इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन वाला जो पहले पंगा चलता था वो यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। और मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कैसे आपको यहाँ पे इसे इंस्टॉल करना है, साथ ही साथ एक रिकवरी से दूसरे रिकवरी पे आप कैसे स्विच कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हो। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और Download Link आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर, क्योंकि भाई हमें जल्द से जल्द हंड्रेड के कंप्लीट करना है और आपका सपोर्ट रहा तो ये जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन को जो स्विच ऑफ कर लेना है। और मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ कि मेरा लॉक स्क्रीन पे पासवर्ड सेट किया हुआ है ताकि आपको प्रॉपर आइडिया लग जाए कि हाँ ये पासवर्ड को सपोर्ट कर रहा है या नहीं। अब मैं यहाँ पे अपने फ़ोन को है जो फिलहाल कर लेता हूँ शट डाउन। शट डाउन हो जाने के बाद आपको power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन में जो फास्ट बूट अपेयर है वो आ जाएगा। तो ये आ चुका। अब आपको अपने डिवाइस को पीसी से कनेक्ट करना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई भी TWRP नहीं है तो ये मेथड लगेगा, अदरवाइज आपके पास कोई भी TWRP या OrangeFox है तो उससे भी आप स्विच कर पाओगे डिफरेंट या लेटेस्ट वाला रिकवरी पे, वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो कनेक्ट कर दिया और आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे कई सारे डिवाइस के नाम देखने को मिल रहे हैं, सभी के Custom Recovery अवेलेबल है। और मैं सोच रहा हूँ कि सभी का मिक्स करके एक वीडियो लेके आऊँ जिसमें हर एक डिवाइस का बेस्ट रिकवरी आपको प्रोवाइड कर दूँ। क्या ख्याल इसके बारे में आप बता देना। अभी हम आते हैं अपने Mi 11x यानी alioth के ऊपर, और आपके पास Poco F3 या K40 है तो सेम रिकवरी होने वाला है, ठीक है। तो अभी कुछ दिन पहले जो हमारे SKK की तरफ से रिकवरी आया था जो कि A12 को सपोर्ट करता है, जो कि हमारा यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो ये भी मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। और अनदर एक और OrangeFox का रिकवरी आ चुका है जो कि A12 को सपोर्ट करता है, और ये भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम इसे SKK को फ्लैश करते हैं। तो आप प्लेटफॉर्म टूल यूज कर सकते हो या फिर आपके पीसी में CMD अच्छे से काम करता है तो उसी का आप यूज में ला सकते हो। तो ऊपर का जो ये बार दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप प्लेटफॉर्म टूल पे हो तो भी ये क्लिक कर लेना और प्लेटफॉर्म टूल के अंदर फाइलों को मूव कर लेना। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है स्मॉल में CMD और एंटर। जैसे आप एंटर टाइप करोगे इस तरीके से आपका CMD open हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है फास्ट बूट, उसके बाद बूट स्पेस, ओके। अब जो भी रिकवरी आप यहाँ पे फ्लैश करना चाहते हो उसका इमेज फाइल आपको ले लेना है। जैसे कि मैं SKK वाला यहाँ पे यूज करना चाहूँगा तो मैं SKK का रिकवरी यहाँ पे जो ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा अगर आप OrangeFox डायरेक्टली फ्लैश करना चाहते हो ना तो OrangeFox को अनजिप कर लेना और उसके में अंदर जो इमेज फाइल दिखाई देता है ना उसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना। तो मैं सबसे पहले एस के के यहाँ पे फ्लैश करने वाला हूँ। अब यहाँ पे क्या करना है कि आपको इंटर प्रेस करने से पहले आपके वॉल्यूम के अप बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और कीबोर्ड पे इंटर प्रेस कर देना है। ऐसे में क्या होगा कि आपका रिकवरी फ्लैश होगा और फ़ोन बूट करेगा और डायरेक्ट आपके फ़ोन के अंदर जो रिकवरी है वो ओपन हो जाएगा। अगर आप ये नहीं करते ना तो नॉर्मल आपका फ़ोन ऑन हो जाता है और रिकवरी ओपन नहीं हो पाता, तो आपको ये चीज़ें साइमल्टेनियसली करनी पड़ती है। तो मैं इसलिए एक छोटा सा ट्रिक आपको बता रहा हूँ कि भाई प्रेस करने से पहले आप वॉल्यूम आपको प्रेस कर देना ताकि बूट होते ही Custom Recovery है जो आपका ओपन हो जाए, दोबारा आपको power button and volume up press करने की जरूरत ना पड़े। और यहाँ पे ये रिकवरी अब आ चुका है। अब यहाँ पे आप इसे चाहो तो डिस्कनेक्ट कर सकते हो, अब इसकी ज़रूरत है नहीं। अब यहाँ पे आप देख पाओगे कि अगर मैं यहाँ पे जो क्लिक करूँ तो इंटरनल है जो शो कर रहा है, और ये रिकवरी अभी फ़िलहाल पासवर्ड नहीं पूछा क्योंकि मैंने पहले से जो रिकवरी डाल रखा था वो पासवर्ड ले चुका था इसके वजह से, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे कि ये चीज़ें हमारी जो शो कर रही है, सपोर्ट कर रहा है। और अब मैं यहाँ पे आपको ऑन करके भी दिखा देता हूँ एक और डिवाइस को, तो ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे ऑन हो चुका है। अगर मैं इसे अनलॉक करने आऊँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे पासवर्ड स्टिल है जो अवेलेबल है, यानी हमारा काम कर रहा है। और इंटरनल की फाइलें भी आपके जो वर्किंग थी। और यहाँ पे मैं अगर लेकर चलूँ ऑल स्पेक्स के ऊपर तो आप देखोगे एंड्रॉयड 12 हमें देखने को मिलता है। अब दोबारा रिकवरी स्विच करके मैं आपको दिखाता हूँ जो कि हमारा OrangeFox का था। तो फिर से आप शट डाउन करके अपने रिकवरी को ओपन कर सकते हो या फिर कैसे भी आप अपने रिकवरी में स्विच कर जाओ। तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिल रहा है तो मैं डायरेक्ट यहीं से स्विच करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिकवरी हमारा ओपन अप हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अगर इस रिकवरी से OrangeFox पे स्विच करना है, क्योंकि कुछ कुछ रोम के ऊपर एस के के का TWRP recommended रहता है और कुछ कुछ पे OrangeFox रहता है, तो जब भी मैं कोई रोम का वीडियो लेकर आऊँ ना वहाँ पे बता दूँ कौन सा रिकवरी लगने वाला है, तो उसी रिकवरी का आप यूज करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और किसी किसी पे PE recovery लगता है जो कि पिक्सल के साथ आता है, पिक्सल ओएस के साथ आता है, तो वो भी यूज कर लेना, लेकिन हाँ जो रिकमेंडेड रहे उसी को। अब यहाँ पे इंस्टॉल पे आते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है OrangeFox, इसे सेलेक्ट करेंगे और स्वाइप कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा OrangeFox भी यहाँ पे बूट कर चुका है और इंटरनल की फाइल हमारी जो शो हो रही है, और यहाँ पे रिकवरी और OrangeFox दोनों आपको जो दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप एक रिकवरी से दूसरे रिकवरी पर स्विच कर सकते हो। और कई बार कुछ कुछ रोम के अंदर बताया जाता है कि आपको OrangeFox का साइड लोड यूज करना है, ना कि PE recovery का। तो वैसे में आपको क्या करना होता है, सिंपल यहाँ पे मेनू पे आना है और यहाँ पे आपको दिखाई देता है A D B H side load, इस पे आना है, इन दोनों को सिलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। उसके बाद आपके फ़ोन के अंदर रिकवरी के अंदर साइड लोड एक्टिव हो जाएगा और फिर CMD command वगैरह फॉलो करते हुए आप है जो रोम को फ्लैश कर सकते हो, जो कि मैंने पहले भी आपको ये बता रखा है। तो ये हमारा साइड लोड का है। बाकी वाइप और बाकी अदर सेटिंग्स वगैरह तो आपको पता ही है, मैंने पहले भी बता रखा है। अब वापस से मैं आपको यहाँ पे एस के पे स्विच करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे फिर से इसे सेलेक्ट कर लेंगे। अब हमने है जो यहाँ पे इमेज फाइल सेलेक्ट किया है, ना कि जिप फाइल। तो यहाँ पे आप अगर है जो रिकवरी फ्लैश कर रहे हो ना, तो रिकवरी का ऑप्शन आपको पिक करना होगा।
तो हम रिकवरी यूज करें तो ये रहा हमारा इंस्टॉल रैम डिस्क, यहाँ पे नहीं है कोई रिकवरी का ऑप्शन, इसलिए हम इसे सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आ चुका है रिकवरी और अब यहाँ पे हमें जो स्वाइप कर देंगे। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद आपको यहाँ पे रिबूट सिस्टम दिखाई देता है। अगर आपको रिकवरी पे ही स्विच करना है तो डायरेक्ट आप यहाँ पे आ जाओ मेनू पे और रिबूट पे जाओ और यहाँ पे कर दो रिबूट टू रिकवरी। अब यहाँ पे जो OrangeFox था वो स्विच कर जाएगा हमारे एस के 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 TWRP के ऊपर। तो इस तरीके से एक TWRP से दूसरे TWRP यानी Custom Recovery पे आप स्विच कर सकते हो ईजी तरीके से विदाउट पीसी के हेल्प लिए हुए। लेकिन हाँ, फर्स्ट टाइम जब आप पीसी से लेकिन हाँ जब फर्स्ट टाइम आप कोई भी Custom Recovery अपने फ़ोन के अंदर डालोगे तो पीसी की जरूरत पड़ेगी और कमांड की भी जरूरत पड़ेगी, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही शो किया था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अब हम वापस है जो इस पर स्विच कर चुके हैं और इंटरनल फाइलें हमारी है जो अब काम कर रही है। तो इस तरीके से आप रोम वगैरह फ्लैश कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, वो सारी चीज़ें तो मैं रोम के साथ आपको बताता ही हूँ और डेडिकेटेड वीडियो दे ही रखा हूँ। सो यहाँ पे हमारा जो फ़ोन ऑन हो चुका है। अब मैं आपको दिखाऊं कि देखो आप यहाँ पे पासवर्ड भी है जो मैंने इन किया है, तो ये फुल्ली जो सपोर्ट करता है पासवर्ड वगैरह को और आपका इंटरनल शो होता है। तो रोम वगैरह फ्लैश करने में आपको यहाँ पे दिक्कत वगैरह है जो नहीं आने वाली। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। और यहाँ पे जो भी मैं Download Link आपको प्रोवाइड करूँगा ना, वो ओरिजिनल Download Link होगा, चाहे वो एस के के TWRP का हो या फिर OrangeFox का हो, क्योंकि वहाँ पे अक्सर अपडेट आते रहते हैं। तो जब भी आप यूज करना ना तो अपडेटेड वाला ही रिकवरी यूज करना, चाहे कोई सा भी हो, ताकि आपको बेनिफिट अच्छा खासा मिलता रहे। अब मैं आपको दिखाता हूँ डाउनलोड कैसे करना है, क्योंकि बहुत सारे लोग कन्फ्यूज भी रहते हैं डाउनलोडिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पे आपको ये दोनों लिंक मिल जाएगा। पहला होगा एस के के का, जहाँ पे अलग अलग वर्जन दिए गए जो कि पहले ओल्ड वाले थे अब नए वाले हैं। तो सबसे नीचे आ जाना है जो कि हमारा है जो V three point seven A twelve, इसको आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे अलग अलग डिवाइसेज का आपको रिकवरी दिखाई देंगे, जैसे कि हमारा K40S है जो कि Poco F4 है, के फोर्टी प्रो है जो कि mi 11x के प्रो के नाम के साथ आया था, और ये हमारा K40 जो कि हमारा Poco F3 है जिसका मैंने आपको वीडियो दिया है। तो इस पर आप क्लिक कर दो, आपका डाउनलोडिंग जो कुछ सेकंड में शुरू हो जाएगा। उसके बाद आप रिकवरी डाउनलोड करके आगे का प्रोसेस जो कि मैंने बता दिया वो आप फॉलो कर सकते हो। अब ये रहा हमारा OrangeFox का ऑफिशियल साइट, यही लिंक आपको मिलेगा। तो जब भी कोई नया अपडेटेड आएगा ना वर्जन, वो आपको यहीं पे दिखाई देगा। अब ये जो OrangeFox है बीटा स्टेज में, आगे चल के स्टेबल भी हो जाएगा। तो जो कुछ भी है आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना, उसके बाद यहाँ पे जो आपको सर्वर दिखाई देगा उस पर क्लिक कर देना, और उसके बाद नो, आपका डाउनलोडिंग है जो शुरू हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। और यहाँ पे आप चेंज लॉग वगैरह भी है जो देख सकते हो, और बाकी जो बग भी रहेगा अगर चेंज लॉग के साथ आपके रिकवरी के अंदर, तो वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप दोनों बेस्ट रिकवरी को डाउनलोड कर सकते हो अपने फ़ोन के लिए, और यूज करने के बारे में तो बता ही दिया है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है यार लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब और प्लीज़ शेयर करो ताकि जल्द से जल्द हमारा हंड्रेड के कंप्लीट हो सके। तो मिलते हैं इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।